आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब इस वाला जो वीडियो है, इसका जो टॉपिक है, असुर और सुर, भाग एक। असुर जो है, असुर, इनके बारे में जो जानकारी देने से पहले पहले मैं आपको एक ये बता दूं इसकी बैकग्राउंड के रूप में कि जो कि जो वीडियो है जो मैंने बनाया वो है वीडियो नंबर चार, संसार की रचना, उसको देख लीजिएगा। उसमें मैंने ये बताया था कि जो माता ने जो संसार की रचना करी उसमें दो प्रकार की सृष्टि की रचना करी, एक शुद्ध सृष्टि और एक अशुद्ध सृष्टि। तो अश, जो अशुद्ध सृष्टि है वो माया के कंट्रोल में है और जो शुद्ध सृष्टि है वो महामाया के कंट्रोल में है। तो अशुद्ध सृष्टि में जो हम लोग रह रहे हैं ये अशुद्ध सृष्टि है, इसमें अनंत प्रकार के ब्रह्मांड हैं और उस एक ब्रह्मांड में से हमारी पृथ्वी लोक है जहाँ हम लोग रह रहे हैं। वे कई प्रकार के लोग हैं, उनकी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन मतलब आसान तरीके से समझने के लिए हम पृथ्वी लोक में रह रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो भी क्रियाएं हो रही हैं उनके बारे में मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो ये समझना चाहिए कि जो सारी की सारी सृष्टि जो है माता ने स्वयं बनाई, वही उन्हीं की एनर्जी से सारी सृष्टि की रचना हुई है। यानी ये समझ लीजिए कि गलत आदमी सही आदमी दोनों वही माता का ही रूप है। और उन्होंने इस तरह से उसकी रचना करी कि वो एक दिव्य लीला के रूप में होती रहे, जिसे कहते हैं खेल चलता रहे, ड्रामा होता रहे पूरी संसार में। तो उसको क्रिएट करने के लिए उन्होंने क्या किया कि कई प्रकार की जो है जो है मतलब जो जो भी क्रिएशन किया उसमें कई प्रकार की आत्माओं का निर्माण किया उन्होंने। मैं यहाँ पे जीवित लोगों की बात बोल रहा हूँ, जो कि जीवित नहीं है, यानी पदार्थ के रूप में, जैसे पत्थर इत्यादि, वो भी सारी चीज़ें उस उन्हीं की एनर्जी का ही है खेल। लेकिन जिस जीव में जितनी अधिक एनर्जी होगी माता की, वो उतना ही उन्नत होगा। जैसे कि ये समझ लें कि पत्थर से ज़्यादा एनर्जी होगी जो पेड़ पौधे हैं, और पेड़ पौधों से ज़्यादा एनर्जी होगी पशुओं में, पशुओं से ज़्यादा एनर्जी होगी चेतना, एनर्जी मतलब चेतना, वो होगी मनुष्य में। फिर मनुष्यों में भी कैटेगरीज होती चली जाएंगी।
अब जो आप सोच लीजिए सच्चे योगी हैं, जिनके बारे में मैंने वीडियोस प्लेलिस्ट में आप देखिएगा, मिलेगी सीरीज़ आपको, तो बीस इक्कीस बाईस नंबर के, तो उसमें बताया कि सच्चे योगी कौन होते हैं, तो वो कितनी ऊंची उनकी चेतना होगी। फिर उसके ऊपर के जो आगे सिद्ध होंगे, सिद्ध के ऊपर के नाथ होंगे, फिर मुनि होंगे, फिर ऋषि होंगे। तो इस प्रकार से चेतना का स्तर बढ़ता चला जाता है। लेकिन जो चेतना का जो सर्वोच्च स्तर होता है, जो ऋषि, उसके ऊपर में सबको कंट्रोल करने वाली माता होती है, दिव्य माँ। तो वो सबको कंट्रोल कर रही होती है और वो इस तरह से कर रही होती है कि जो व्यक्ति को जिसको जो रोल दिया जाएगा दिव्य लीला में, उसको तो नहीं ज्ञान होगा, उससे अधिक उसको ज्ञान नहीं हो सकता। ये सब बातें मैंने सच्चे योगी वाले प्लेलिस्ट में बताई हैं। और उसके बाद जो है सिद्धनाथ और मुनि ऋषि वाले जो प्लेलिस्ट है उसमें भी आप देखिएगा तो समझ में आ जाएगी क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। तो ये जब दिव्य लीला के लिए इतने सारी असंख्य प्रकार के जीवों का निर्माण हुआ, करा गया, पदार्थों का निर्माण किया गया, सृष्टि की पूरी रचना कर दी गई, तब उसमें क्या है कि लीला होने के लिए दो चीज़ें अपोजिट होनी ज़रूरी हैं। एक ब्लैक होगा, एक तो वाइट होगा, तो वो उनके लीला चलती रहेगी। तो उसके लिए क्या कर क्या किया उन्होंने, माता ने, दिव्य माँ ने, कि उन्होंने हर जो आत्मा है उसके चारों एक जो उसका खोल कहते हैं वो इस प्रकार से बनाई कि वो अज्ञानता की खोल बना दी, पूरा उसको जैसे लपेट दिया अज्ञानता में हर एक को। अब किसी को ज़्यादा लपेटा, किसी को कम लपेटा, यानी जो उसकी खोल बना किसी भी एक आत्मा के ऊपर में जो शीट बनी, वो किसी की उसमें चेतना किसी में ज़्यादा होगी, किसी में कम होगी, दिव्य चेतना। तो उसके हिसाब से सब अपना अपना रोल करते रहते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने मनुष्यों के लिए और सारे संसार के चलने के लिए उन्होंने है जो कि एक कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन, जो भगवान का कॉन्स्टिट्यूशन कह लें, भगवान का संविधान, जिसको धर्म कहा जाता है, या उसको आप लॉ ऑफ Karma कहते हैं अगर मनुष्यों की बात हम करें तो, कर्मों कर्म फल का सिद्धांत वो निर्माण किया उन्होंने। ये बात अगर समझ में आ रही है तो फिर क्या हुआ कि जो यहाँ पे हम बात, यहाँ पे हम पृथ्वी लोक की और मनुष्यों की बात करते हैं और मनुष्यों से जो जुड़े हुए इतर योनियाँ वगैरह हैं उनकी बात करेंगे, जो कि टॉपिक है सुर और ASUR. तब क्या होगा कि इसमें जो मैंने बताया कि जो प्रत्येक आत्मा के चारों ओर में जो एक उन्होंने जो खोल बनाया, जो उस खोल के अंदर में उन्होंने जो निर्माण किया वो बेसिकली जो तीन गुण हैं प्रकृति में, सत, रज और तम, उनके द्वारा निर्माण किया है। जो तामसिक गुण जो होता है उसको ताम तम गुण कहते हैं, सात्विक गुण जो है वो सत कहते हैं और राजसिक गुण को रज कहते हैं। अब इन तीन गुणों के आधार पर दो प्रकार की जो है आत्माएँ वो उन्होंने सृष्टि में, मतलब हमारे जो पृथ्वी लोक में क्रिएट कर दी। और अब यहाँ पे खेल शुरू होने के लिए उन्होंने ये चीज़ करी। तो उसमें क्या किया, अगर ये चीज़ नहीं करेंगे तो ये जो दिव्य लीला हो रही है वो कैसे होगी? तो इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि ऐसा जो भी कुछ दुनिया में हो रहा है, सूक्ष्म स्तर से लेके स्थूल स्तर तक, एकदम नीचे से लेके ऊपर तक, यानी ये समझ लीजिए कि हमारे जीवन में जो भी कुछ हो रहा है, फिर उसके बाद समाज में जो कुछ हो रहा है, देश में कुछ हो रहा है, फिर विश्व में कुछ हो रहा है, उसके अलावा जो ब्रह्मांड में कुछ भी हो रहा है, वो सारा का सारा खेल सुर और असुर के द्वारा, उनके द्वारा जो है चल रहा है। ये आगे आपको धीमे धीमे समझ स्पष्ट होता चला जाएगा। ये बात मैंने इसलिए बताने के लिए वीडियो बनाया है कि ये क्योंकि साधकों के लिए मैं ये विशेष रूप से ये वीडियो को बना रहा हूँ और ये चैनल जो है ये उनको डेडिकेटेड है साधकों के लिए कि उनको साधकों को वो एसेंशियल इन्फॉर्मेशन मिले कि जो कि उनको साधना करने से पहले और साधना के बीच में और साधना के बाद में भी उनको तो दिक्कत नहीं आए, उनको समझने में आसानी रहे। नहीं तो प्रारंभिक साधक जो होते हैं वो बहुत जगह भटक जाते हैं। कुछ तो ऐसे भटक जाते हैं कि वो साधना ही नहीं कर पाते हैं, सोचते ही रह जाते हैं, लेकिन जो करते हैं फिर वो भी भटकने लग जाते हैं कहीं ना कहीं। तो वो उनको अगर ये असुर और सुर वाला खेल समझ में आ रहा है, दिव्यलीला वाला खेल समझ में आ रहा है, तो वो अपने आप को बचाव कर सकते हैं, समझने की कोशिश कर सकते हैं कि क्यों हो रहा है ये, तो वो ट्रैप में जाने से बच जाएंगे। ये एक मूल उद्देश्य है जिसकी वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अब आगे बढ़ते हुए पहले मैं असुरों के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगा। असुर में असुरों असुर जो है उनको अगर एक लाइन में कहा जाए कि वो होते हैं परेशानियां पैदा करने वाले लोग होते हैं, ट्रबल मेकर्स या प्रॉब्लम मेकर्स होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो आत्माएं जिनके ऊपर के जो भी खोल उनके ऊपर चढ़ा हुआ है अज्ञानता का, उसमें उनमें अगर तामसिक गुण ज़्यादा हो जाएंगे तो उसकी वजह से क्या होगा कि उनके अंदर तामसिक बुद्धि पैदा होगी। जो सुर होते हैं उनके अंदर में जो उनकी जो खोल होता है और उसके अंदर में सात सत गुण ज़्यादा होता है, यानी वो सात्विक उनकी इंटेलेक्ट होती है। असुरों की जो होती है तामसिक इंटेलेक्ट होती है, क्योंकि उनके ऊपर तमस गुण ज़्यादा होता है उनके जो आत्मा का जो आवरण होता है उसमें। तो असुरों की बात करें तो वो क्या होता है, जो कि तामसिक इंटेलेक्ट होती है। तो तामसिक इंटेलेक्ट में एक खास बात ये होती है, ताम, तमस जहाँ होगा, तमस मतलब अंधेरा समझ लीजिए, डार्कनेस, उसकी वजह से क्या होता है, उनमें अज्ञानता का प्रभाव अधिक रहता है, तो विवेक बुद्धि उनकी समझ लीजिए शून्य होती है। वो जब भी कोई रास्ता पे जाएंगे तो हमेशा गलत रास्ते को चुनेंगे, क्योंकि एक चीज़ है कि जो, जो प्रॉपर्टी आदमी में होती है वैसे ही वैसे ही उसी चीज़ों को वो अट्रैक्ट होने लग जाता है उसकी तरफ से। एक मतलब एक थंब रूल की तरह से मानना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कि कोई शराबी आदमी है तो वो हमेशा शराब की दुकान कहीं मिलेगी और अट्रैक्ट हो जाएगा उसकी तरफ और जाने लग जाएगा। या उसको ऐसा संग मिले जहाँ पे कि एक शराब पार्टी मान लीजिए हो रही है तो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो गई। ये नेचुरल बात है। ये चीज़ जो होती है सेम गुण वाले एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लग जाते हैं। तो क्या होगा कि जो, जो ASUR है, जो ASUR आसुरी जो कहना चाहिए जिनके आवरण जो है आ, में तामसिक गुण ज़्यादा हैं, वो ASUR लोग जो हैं वो उनके पास विवेक बुद्धि का अभाव होता है और वो गलत रास्ते की तरफ में ही हमेशा जाएंगे, ऑप्ट ही करेंगे उसको। और सबसे बड़ी बात क्या है, वो अपनी गलतियों को उनको समझ में कभी भी नहीं आएगा, वो कभी भी नहीं आ सकता उनको कि ये हम क्या गलती कर रहे हैं। वो सेम चीज़ रिपीट करते जाएंगे और उनको समझाने के पूरा पूरा प्रयास किया जाएगा तब भी उनकी समझ में नहीं आएगा। हो सकता है कि जो कि तामसिक गुण इतने अधिक होते हैं, अगर हो गए किसी में तो वो समझाने वाले को भी मार दे, ऐसा भी हो सकता है। इनके, इनको किसी भी रूप में अपनी गलती का पता ही नहीं चलता। ये सब बातों का अगर आपको, ज़्यादा अगर आपको और डिटेल में जाना हो तो मैंने बहुत सारे वेदों के ऊपर में जो वीडियोस बनाए उनको आप देखिएगा, इंद्र देवता के देखिएगा, पवन सोम के देखिएगा, अग्निदेव के देखिएगा, उन सबों में आपको मिलेगा। वेदों संहिताओं में सुर ASUR संग्राम के बारे में पूरा वर्णन है और उसमें जो, जो सुर जो हैं उनकी तरफ से जो है और मानव को बचाने के लिए, मानवता को बचाने के लिए एक पूरा नेटवर्क, एक सिस्टम बनाया गया है जो कि डिफाइंड है वेदों की संहिताओं में। और उसमें जो है देवी देवता जो भी है वहाँ पे, वैदिक देवी देवता, वो, वो इस तरीके से करते हैं कि मनुष्यों को दिक्कत ना हो। सुर ASUR संग्राम में ऐसा ना हो कि लोग मरते चले जाएं, तो परेशान होते चले जाएं। उनको बचाने के लिए उसके अंदर में वेदों की संहिता में बहुत सारी विधियां दी हुई हैं। तो बहुत सारे असुरों का वर्णन वेदों में आता है, जैसे कि वृत्रासुर है। जो वृत्रासुर है वो क्या करता है कि पानी जहाँ होता है, वाटर, वाटर फ्लो को वो रोक देता है, चाहे रेन वाटर हो चाहे रिवर वाटर हो, नदियों का पानी हो, कहीं से भी वो पानी को रोक देगा। वो उसको समाप्त करने के लिए फिर इंद्र को वज्र चलाना पड़ता है और उस वृत्रासुर का वध करना पड़ता है, उसको भगाना पड़ता है। ये बातें वेदों में है। वेदों में एक जो, अ, मैंने एक सूक्त जो है, अ, बताया, Sadhana पक्ष वाले में बताया कि वैदिक सुरक्षा सूक्त, उसमें मैंने जितनी भी चीज़ें बताई हैं उसको आप देखेंगे अगर तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो वैदिक देवता जो है वो किस प्रकार से राक्षसों से और असुरों से रक्षा करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो का नाम 78 है, नंबर 78 है और साधना पक्ष भाग चार वैदिक सुरक्षा सूक्त, इसको अवश्य देख लीजिएगा। उस, उसमें और डिटेल में आपको पता चलेगा कि राक्षस क्या करते हैं, क्योंकि वो राक्षस घर के पास में भी रहते हैं, छिप के रहते हैं, और उनका काम ही होता है कि मतलब संसार में विकृति पैदा करना। ये सब असुर होते हैं। असुरों के बहुत सारे नाम आपको वेदों में मिलेंगे उसमें। तो अब मैं यहाँ पे और चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात कर रहा हूँ कि ये जो होते हैं तामसिक इंटेलेक्ट जो कि असुरों की होती है, वो हमेशा प्रॉब्लम ही क्रिएट करते हैं। तो संसार में लीला के लिए ज़रूरी है ना, एक आदमी या एक पक्ष जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट करे और दूसरा पक्ष जो है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करे। जो सॉल्वर्स होते हैं वो सुर होते हैं, उनकी जो इंटेलेक्ट होती है वो सात्विक होती है। जो सुर होंगे उनके जस्ट अपोजिट असुर, जो जो सुर होंगे उन जस्ट अपोजिट असुर होंगे, ऐसा समझ लें। दोनों एक दूसरे के बिल्कुल बिल्कुल उल्टे हैं, और तभी दीवा जो है ये जो दिव्य लीला हो सकती है, डिवाइन प्ले हो सकता है। ये मतलब इंटेंशनली जो है क्रिएट करे गए हैं। अब साधना जब होने लग जाती है, अगर असुर भी करे या ससुर भी करे दोनों, तो एक अलग बात होती है कि तामसिक गुण नष्ट हो जाएंगे, फिर गुणातीत स्थिति में पहुंच जाएगा वो, तो वो जाके समाधि पे भी जा सकता है। लेकिन वो तो बहुत आगे की बात हो गई, साधना की बहुत ऊंचाई की बात हो गई कि जहाँ पे कोई गुण ही नहीं रह जाएंगे। लेकिन तब तक तो जब तक गुण है और वो वो स्थिति को क्रॉस नहीं किया तो सामान्य रूप से ये कन्फ्लिक्ट संग्राम चलता रहता है। तो क्या होता है, जो असुर होते हैं वो समस्याओं को जन्म देते हैं, प्रॉब्लम मेकर्स हैं। तो क्या होगा, अगर कभी भी उनको शक्ति मिल जाए, पैसा मिल जाए, तो वो क्या करेंगी, अपने परिवार के लिए, समाज के लिए, देश के लिए, दुनिया के लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगे। वो हमेशा जो है पावर का, शक्ति का मिसयूज़ करते हैं। वो यूज़ कभी मतलब जिसको कहते हैं गलत उसका यूज़ करेंगे, उसको अच्छे कार्य के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अच्छा कार्य उनको मतलब उनके बुद्धि में नहीं आता है, ये उनकी मतलब लिमिटेशन है। वो गलत काम करने में तो मास्टरी है उनकी, वो तो उनकी फील्ड है। अच्छा काम नहीं कर पाएंगे, या करने की कोशिश करेंगे तो कर ही नहीं पाएंगे वो, और उनको गलती समझ में कभी आएगी नहीं क्या है। सही काम करने की कोशिश भी करेंगे तो वो भी गलत कर देंगे वो।
अब क्या होता है, अगर मान लीजिए कोई असुर Sadhana करना चाहे तो किस प्रकार की Sadhana में जाएगा वो? तो वो उस प्रकार की Sadhana में जाएगा जहाँ पे कि वो शक्ति को हासिल कर सके और अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर सके। तो इसलिए अगर वो बहुत ज़्यादा Sadhana भी करेंगे तो भी वो कहीं ना कहीं अपनी इसी बुद्धि की वजह से ट्रैप में आएंगे और फिर वो नीचे गिर जाएंगे। और फिर किसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं वो? जितनी नीचे दर्जे की सिद्धियां होती हैं, यानी भूत, पिशाच, चुड़ैल, राक्षस, जादू टोना, इन सबों में जाएंगे। यानी कि कोई अगर आपको मैं एक एग्जांपल दूं तो जैसे कि अगर कोई कहे कि नहीं भाई धन की कमी है, तो कोई जो सुर होंगे वो क्या कहेंगे कि चलो एक महाविद्या की Sadhana करते हैं, आगे हमको रास्ता भी मिलेगा, हमको माता की कृपा भी मिलेगी और धन भी मिल जाएगा। लेकिन ASUR क्या करेगा, वो कहेगा उनको छोड़ो, हम चुड़ैल की Sadhana कर लेते हैं, वो चुड़ैल हमको धन ला के देगी, या हम प्रेत की सिद्धि कर लेते हैं। अच्छा, प्रेत, पिशाच और ये सब तो चूंकि उनमें भी तामसिक गुण होता ही है, गलत काम उन्होंने पूर्व जन्मों में करे होते हैं, इसलिए तो मरने के बाद तो इनको योनि, ये वाली योनि मिली होती है, तो वो तो लालायित बैठे रहते हैं कि कोई हमको जब बुलाए तो हम तुरंत पहुँचे वहाँ पे। तो इसीलिए क्या होता है, प्रेत सिद्धि, चुड़ैल सिद्धि बहुत जल्दी सिद्ध हो जाती है, उसको सिद्ध करने की आवश्यकता ही नहीं है। मैं तो समझता हूँ कि जो सारे जितने भी मंत्र जितने भी दिए हैं, ये तो सब ऊपर से समझ लीजिए कि एक आवरण है, इनकी ज़रूरत भी नहीं है। अगर उनको चीज़ से उनको मतलब पूरे दिल से बुलाया जाए कि कोई प्रेत मेरे पास आए और मेरा काम करे तो वो भी आ जाएंगे। इतना आसान है आज के समय में। तो ये प्रेत की तरफ या प्रेत सिद्धि की तरफ चले जाते हैं और गलत मंत्रों का यूज़ करने लग जाते हैं। और फिर होगा क्या, कौन कंट्रोल किसको करेगा? थोड़े दिन प्रेत इनका काम करेगा, उसके बाद प्रेत इनको कंट्रोल में लेगा, फिर ये खुद ही है, मतलब कहना चाहिए उसके चंगुल में आ जाएंगे। बाद में तो कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो प्रेत कहे कि तुम बाहर निकलो, मैं तुम्हारे शरीर में रहूँगा, तो प्रेत पीड़ित भी हो जाते हैं। वो तो आगे की बातें हैं, वो अब मैंने बहुत सारे कई वीडियो बनाए भी हैं और आगे बनाऊंगा भी इस प्रेत सिद्धि के बारे में भी कि क्या हाल होता है इन लोगों का जो प्रेत सिद्धि में जाते हैं। लेकिन इस मैं पॉइंट यहाँ बताना चाह रहा हूँ कि जो व्यक्ति इस, इस तरफ जाएगा प्रेत सिद्धि की तरफ में और ये छोटी छोटी सिद्धियों की तरफ में, टोने टोटकों की वजह में, जादू टोना में, वो असुर हो ही होगा। या मान लीजिए कि कोई अगर सुर हुआ तो वो आसुरिक, आसुरी शक्तियों से ग्रस्त हुआ होगा, तभी वो जाएगा। ऐसा होता है कि अच्छे लोग जो होते हैं, सुर होते हैं, उनको भी ये प्रभाव में ले लेते हैं अपने, क्योंकि वक्त ये समय का ऐसा प्रभाव है या फिर उनको गलत दिशा में ले जाते हैं। तो एक तो बात हुई। तो क्या होता है, ये आगे तो कभी बढ़ नहीं सकते हैं, यानी अध्यात्म में तो कभी आगे नहीं जा सकते। समाधि वाधि की तो बात भूल जाइए, इनकी, इनके मतलब ये इनको प्राप्ति नहीं होगी। अब जैसे कि आप देखें कि अगर कोई बहुत माइथोलॉजी से कोई एग्जाम्पल निकालने की निकाला जाए तो आपको एक रावण का एग्जाम्पल दिख सकता है कि जो कि Sadhana भी करता था, सब कुछ करता था, और उसके बाद में वो शिव, शिव जी की इतनी Sadhana करता था, और उसके बाद में भी उसने क्या कार्य किया, और फिर बाद में उसका किस प्रकार से भगवान राम ने विनाश किया। तो उसी प्रकार से यही इनके साथ में भी ऐसा ही होता है। Sadhana ही गलत पकड़ेंगे, क्योंकि इनको गलती समझ में भी नहीं आती कि गलत क्या कर रहे हैं। फिर क्या होगा कि क्योंकि ये गलत Sadhana करेंगे, गलत चीज़ों में जाएंगे, इंटेलेक्ट नहीं होगी ज़्यादा इनकी विकसित, तो इनको गुरु नहीं चाहिए। गुरु का, गुरु का मतलब हो गया कि इनको कोई कान पकड़ने वाला, बताने वाला कि ये काम करो। वहाँ गुरु में पास जाए, गुरु आज्ञा पालन करना पड़ेगा। इनको आज्ञा पालन करने की तो आदत ही नहीं है, इनको आज्ञा देने की आदत होती है। तो क्या है कि ये गुरु के पास तो बिल्कुल नहीं जाएंगे। अगर बनाया भी तो उन्हें कोई वर्चुअल गुरु बना लेंगे, या इनकी चूँकि भाग्य ऐसा होगा कर्मों के द्वारा ऐसा कि इनको सही गुरु मिलने वाला भी नहीं है। पहले तो ये जान लीजिए कि ये साधनाएं खुद ठीक से करेंगे नहीं, इधर उधर से कहीं से भी कोई Sadhana इकट्ठी करके लाएंगे और वो गलत साधनाएं होंगी, उनको करने की कोशिश करेंगे। कहीं से फ्री में मिल जाए Sadhana, वो करने की कोशिश करेंगे उसे। और यही इनकी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है कि ये इस तरह से मतलब साधनाओं को भी इस तरीके से करने की कोशिश करेंगे, एक शॉर्टकट ले लेंगे, जैसे कोई मंत्र उठा लिया एक सिंगल और पलंग पर लेट के उसको कर रहे हैं। साधनाओं को भी वो नियम पालन ही नहीं करेंगे। वो Sadhana कैसे करी जाती है उसके बारे में भी एक मैंने वीडियो बनाया है, और योग साधकों के लक्षण वाला भी वीडियो है, उसको भी देख लीजिएगा, नंबर मुझे याद नहीं आ रहा। तो वो इन सबों से मतलब नहीं है इनको। योग साधक और, अ, Sadhana विधि, प्रॉपर Sadhana विधि, नियम यम नियम, ये इनकी डिक्शनरी में नहीं होता है। ये तो स्वेच्छाचारी हुए थे ना कि अगर हमको मंत्र भी मिल गया तो लेट के भी कर लो उसको, बिना नहाए धोए भी कर लो उसको, बस कर लो उसको, किसी तरह से कुछ मिल जाएगा हमको। तो क्या होता है, इनका गुरु भी ऐसे मिल जाते हैं और फिर वो भटकाने में इनको लगे रहते हैं। वो और वो उनको और काम आसानी कर रहे रहते हैं, बेसिकली वो उनको धकेल रहे होते हैं और गड्ढे की तरफ में। तो जब हर चीज़ इनको कोई नियम पालन ही नहीं करना है, न यम न नियम, तो फिर ये आप पतंजलि के जो जितने भी वो आप देखेंगे कि वो योग के जो स्टेजेस हैं, यम नियम के आगे की सारी, तो वो सारे के आगे की स्थिति में मतलब चलने की कोशिश करेंगे कि ध्यान कर लूँ, लेकिन उसके जो नीचे की स्थितियां हैं यम नियम वाले नहीं करेंगे।
तो होता क्या है कि वो ऊपर की स्थितियों को करने की कोशिश करेंगे, जिसको एंड में जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उतावले रहते हैं ये। चाहिए तुरंत हमको चाहिए और एकदम आखिरी में चाहिए, तुरंत वहाँ पहुँच जाऊँगा। तो क्या होता है कि इनको Sadhana करके और Sadhana के पथ पे सीधे बढ़ने में बड़ी दिक्कत होती है। इस सीधे शॉर्टकट में ढूँढने लगे रहते हैं कि कोई बाबा बता दो, कोई ऐसी गुफा बता दो कि वहाँ चला जाऊँ, ये कर लूँ, ये इसमें लगे रहते हैं ये। ये स्वयं में बैठ के Sadhana ठीक से नहीं कर पाएंगे। इसकी वजह से इनकी आध्यात्मिक उन्नति बिल्कुल नहीं होती। ये हमेशा जो रॉन्ग साधनाओं में फंस जाते हैं और फिर बड़ा इनका समय नष्ट होता है। ऊंचे दर्जे की साधनाओं में ये एलिजिबल ही नहीं होते। और चूँकि इस तरह से उटपटांग तरीके से काम करते हैं साधनाओं में भी, तो क्या होगा कि ये संसार में और धंसते चले जाते हैं। अगर प्राणायाम जैसी एक विधि है, कोई करने की कोशिश करे और उसको अगर यम नियम का पालन ना करे तो क्या होगा, वो संसार में और धंस जाएगा। अगर प्राणायाम मान लीजिए सही से हो रहा हो और यम नियम का पालन सही से कोई कर रहा हो तो उसको ऊपर जाना चाहिए ना समाधि की तरफ। लेकिन समाधि की तरफ जाने के बजाय वो नीचे गिर गया और संसार में और धंस जाए, तो इसका मतलब कहीं गलती कर रहा है वो, और गलती और कुछ नहीं है, वो यम और नियम की गलती मेन है इनकी, और उनको समझ में ज़िंदगी भर नहीं आएगा। एक तो एक बात हुई, वो हर चीज़ खुद ही ट्राई करेंगे, जैसे कि ध्यान की सैकड़ों विधियां निकाल लेंगे और हर चीज़ को ट्राई करना शुरू कर देंगे, सब काम खुद ही करेंगे। अगर मैं इसको सुरों वाली साधनाओं से कंपैरिजन करूं, सुर लोग क्या करेंगे, जैसे उनकी Sadhana का पैटर्न क्या होगा कि मान लीजिए कि उन्होंने देवी माँ की Sadhana शुरू करी, जैसे मान लीजिए एक महाविद्या की करी, और महाविद्या की Sadhana वो शांति से करेंगे, सिंपल Sadhana है, daily same set of pattern करना है। और वो फिर उसके बाद हाथ जोड़ के उठ जाएंगे Sadhana समाप्त करके, और माता से क्षमा प्रार्थना कर लेंगे कि जो गलती हुई वो माफ़ करिए और जो आपको देना है दीजिए। और माता अपने आप उनको प्राणायाम भी कराएंगी, ध्यान भी कराएंगी, सारी विधियां भी करा देंगी। ये सब बातें आगे मैं कभी जो कंपैरिजन करूँगा तब बताऊँगा इसका। तो वो क्या है कि वो उन सुरों वाली Sadhana में वो क्या करते हैं कि हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हम तो केवल एक माता की उपासना कर रहे हैं, बाकी सारे काम माता कर रही हैं। लेकिन ASUR क्या करेंगे, उनको माता आता तो मतलब नहीं है, जब गुरु से मतलब नहीं, माता क्या मतलब उनको, किसी चीज़ से कोई मतलब ही नहीं है उनको, वो हर काम खुद ही करेंगे। और फिर क्योंकि उनके अंदर तामसिक गुण भी होते हैं तो वो थोड़े टाइम बाद गुरु भी बनने लग जाते हैं अपने, और फिर वो फेक गुरु बनते हैं।
मतलब अगर इनको ये भी कहा जाए कि अगर मान लीजिए कोई असुर चाहे भी कि हाँ मुझे अच्छा गुरु मिल जाए तो मिलेगा नहीं, वो तो फिर गुरु के पास पहुँच जाएंगे, वर्चुअल गुरु के पास पहुँच जाएंगे, ऐसे गुरुओं के पास जो कि बेसिकली उन्हीं की श्रेणी में बड़े लोग हैं ना, कि डेमन्स हैं, दानव गुरु, दैत्य गुरु। वो क्या कहेंगे, दैत्य गुरु की खास बात क्या होगी? दैत्य गुरु की खास बात होगी कि आप मेरे पास आओ और मैं जो हूँ अपनी आप पूरी एक लिस्ट लेके आइए मेरे पास कि आपकी क्या इच्छाएं हैं और मैं आपकी सारी इच्छाओं की पूर्ति के लिए आपको साधनाएं कराऊंगा। आप जितने भी आप आध्यात्मिक सिद्धांत देख लीजिए, सब में यही कहा गया है कि इच्छाएं जो होती हैं वही दुख का कारण होती है। इच्छाएं कम से कम करो, जितनी कर ली तो पहले तो कर ली तो ठीक है, अब आगे ना करो, जो भी है वो ठीक ठाक करते हुए चले जाओ और कम से कम अपना कम नैरो डाउन करते चले जाओ इच्छाओं में। लेकिन दैत्य गुरु ये नहीं कहेगा, वो कहेगा जितनी अनंत इच्छाएं वो लाओ मेरे पास। वो भटकाने के लिए आया है ना, उसका काम मोक्ष तक नहीं ले जाना है, उसको भटका के वापस इसी संसार में और गड्ढे में ले जाना है लोगों को। वो पैदा ही हुआ इसलिए कि वो हजारों लाखों लोगों को बर्बाद कर दे, आत्माओं को। दैत्य का मतलब ही क्या है? तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये बात जो होती है कि मेरे पास आओ मैं तुम्हारी इच्छाओं की पूर्ति करूंगा, ये बात बहुत पसंद आती है असुरों को। वो ऐसे गुरु की तलाश में रहते हैं कि हाँ जो हमारी इच्छाएं पूर्ति हो जाए। और दैत्य गुरु कौन होगा? बहुत बड़ा असुर होगा जो कि बड़ी बड़ी गलतियां करने के लिए पैदा हुआ होगा। और सबसे बड़ी गलती क्या करेगा कि अपने शिष्यों को बर्बाद कर दे वो। हालांकि शिष्य शब्द कहना असुरों के लिए ठीक नहीं है, वो तो बिल्कुल वैसा ही है कि अभी यहाँ मज़ा आ रहा है तो यहाँ पे हैं, थोड़े दिन बाद दूसरी जगह मज़ा आएगा वहाँ चले जाएंगे, तीसरी जगह मज़ा आएगा वहाँ चले जाएंगे। वो शिष्य सच, वो सच्चे शिष्य की डिक्शनरी मतलब डेफिनेशन में नहीं आते हैं वो। तो वो जब नहीं आते तो उनको सच्चे गुरु मिलेंगे कहाँ से? अगर कभी गलती से मान लीजिए कि मिल गया कोई भी, किसी भी असुर को एक अच्छा गुरु, रियल गुरु मिल गया, तो थोड़े टाइम जाते वहाँ टिकेगा नहीं वो असुर, वहाँ से भागेगा, क्योंकि वो उसके नियम देख के तो उसके वो लोग पालन नहीं करे कर पाएगा उसको, क्योंकि वो बना ही नहीं उसी लिए। तो फिर वो कहाँ ढूंढेगा? फिर अगेन वो फेक गुरु के पास जाएगा जो कि उसको फिर नीचे गिराए उसको। तो इसलिए साधनों में एक लिमिट से ज़्यादा जो असुर जो होते हैं वो एक लिमिट से ज़्यादा साधनों में आगे नहीं बढ़ पाते हैं, क्योंकि वो उनका कोई भी ऑब्स्टिकल क्या होता है उनके जीवन में, वो स्वयं में ऑब्स्टिकल होते हैं, अपने ही ऑब्स्टिकल खुद होते हैं। उन अपनी बुद्धि से खुद ही को अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारते रहते हैं वो, किंतु परंतु वो घुमा घुमा के जलेबी बनाते रहेंगे ज्ञान में, इधर में उधर में, ये विधि वो विधि ये विधि ये विधि, और नेट शेल में जीरो हो जाएगा। बट उनकी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि उनमें बहुत ऊंचे दर्जे का तमस गुण होता है।
तो आज के वीडियो के लिए इतना ही पर्याप्त है। अगले वीडियो में मैं असुर असुर भाग दो मैं आपको और असुर असुरों के बारे में जानकारियाँ दूंगा और जानकारियाँ अत्यंत महत्वपूर्ण है प्रत्येक साधक के लिए। आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।